हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, NTPC Railway के लिए D Group और NTPC के कोर्स की हम बात कर रहे हैं। उसी सीरीज में simple interest चल रहा है हमारा, एक पार्ट उसका हो चुका है, अब हम देख रहे हैं उसका सेकंड पार्ट। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16, 16 नंबर से 15 क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन, देखिए। क्वेश्चन आपको कह रहा है कि आंचल ने 500 रुपए 3% साधारण ब्याज की दर से तथा 600 रुपए 4.5% साधारण ब्याज की दर से इस शर्त पर उधार लिए कि वह इसे तब लौटाएगी जब कुल ब्याज कितना हो जाएगा दो सौ बावन रुपए का। तो बताइए कितने समय पश्चात वह इस धनराशि को लौटा देगी। तो आपको टाइम निकालना है। तो क्या कह रहा है, 500 रुपए तो लिए 3% से और 600 रुपए लिए इसने 4.5% से, तो दोनों से कुल मिलाकर ब्याज कितना है दो सौ बावन रुपए का। तो देखते हैं इसको, 500 हमारा क्या है, प्रिंसिपल है, मूलधन है हमारा 500 रुपए। चलिए, तो मूलधन हो गया 500, उस पर रेट ऑफ Interest कितनी है 3%, टाइम हमें पता नहीं है, अपॉन 100 करूं तो ये इसका simple interest आ जाएगा। वैसे ही और प्रिंसिपल कितना है 600, ठीक है, टाइम हमें पता नहीं है, अपॉन में 100 तो आएगा ही। रेट ऑफ Interest कितनी है 4 से 1/2, इसको ढंग से लिखें तो 2 का 4 से 8, 8 और 1 कितना 9/2। तो ये ब्याज और ये ब्याज टोटल जो है वो टोटल आपको दे रखा है किसके बराबर, दो सौ बावन रुपए के बराबर, 252। तो बस अब इसका आंसर निकल गया। टी निकालना आपको तो निकाल सकते हैं, कैंसिल होने वाली चीजें आप देख रहे हैं, डबल जीरो से ये डबल जीरो, डबल जीरो से ये डबल जीरो, और कुछ कैंसिल होने वाला दिख रहा आपको नहीं। तो थ्री टी है ये, अगर यहां से देखें तो 2 से आप इसे भी काट लीजिए, कितना 3 बार, ठीक है। यहाँ पर अब कितना रह गया, पांच इंटू तीन पंद्रह टी, नौ इंटू तीन कितना सत्ताईस टी। तो पंद्रह टी और सत्ताईस टी जो है उसको ऐड कर लेते हैं, ये हो गया fifteen T, twenty seven T is equals to two fifty two. तो टी की वैल्यू निकालनी आसानी से निकाल सकते हैं, इनको ऐड कर लेते हैं तो ये कितना हो गया 5 और ये 12, 2 3 और ये 4, ठीक है, कितना आ जाएगा 42 से कैंसिल कर लेते हैं। टी की वैल्यू निकालनी है तो कितनी बार जा सकता है 42 से, अगर हम देखें तो ये जाएगा 4 का, अगर देखें 6 24, 240, 6 का 2 से 12, 6 बार जाएगा, तो इसका मतलब कितना आ गया 6 ईयर्स, जो कि ऑप्शन कौन सा है आपका ऑप्शन नंबर चौथा, क्योंकि 2 का 6 से 12 और 40 का 6 से 24, मतलब 240 और 12 252 हो रहा है, तो 6 बार बिल्कुल बिल्कुल जा रहा है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17, 17 नंबर की, देखिएगा।
क्या है क्वेश्चन नंबर सत्रह, जरा देखते हैं। आपको कह रहा है यदि किसी धनराशि पर पांच प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष तथा तीन वर्ष के साधारण ब्याजों का अंतर जो है बयालीस रुपए है तो वह धनराशि कितने रुपए होगी। ठीक है, दर कितनी दे रखी है, पांच प्रतिशत। ठीक है, यहां तक आपको कह रहा है चार वर्ष और तीन वर्ष जो है उनके साधारण ब्याजों का अंतर कितने रुपए है, बयालीस रुपए है, तो वह धनराशि कितने रुपए होगी, मतलब आपको प्रिंसिपल निकालना है। तो जरा देखें इसे, अगर हर साल पांच प्रतिशत ब्याज मिल रहा है तो चार साल में कितना मिलेगा, चार साल में आपको मिलेगा कितना, बीस प्रतिशत। और पांच प्रतिशत के हिसाब से तीन वर्ष में कितना मिलेगा, एक तो चार वर्ष है और एक तीन वर्ष है, तीन वर्ष में मिलेगा पंद्रह प्रतिशत। तो यहां से यहां मैं अंतर डिफरेंस देख सकता हूं कि जो सरल ब्याज का अंतर है वो प्रतिशत में कितना दिख रहा है आपको, प्रतिशत में दिख रहा है पांच प्रतिशत के बराबर। तो इसका मतलब परसेंटेज में जो Simple Interest है वो डिफरेंस अंतर में कितना है, पांच प्रतिशत, और रुपए में कितना बोल रहा है क्वेश्चन, बयालीस रुपए। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि पांच प्रतिशत रुपए में किसके बराबर है, बयालीस रुपए के। हमें क्या निकालना है यहां पर, हमें निकालना है वह धनराशि, मतलब प्रिंसिपल, मतलब मूलधन। और जैसा कि आपको पता है कि जो मूलधन होता है वो प्रतिशत में कितना होता है, बताया था मैंने पिछले वाले वीडियो के स्टार्टिंग में कि प्रिंसिपल को हम हंड्रेड परसेंट मानते हैं, तो पांच प्रतिशत का मान बयालीस रुपए है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आपको निकालनी है। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कैसे निकलेगी, पांच का बीस से गुणा कर दोगे तो ये सौ बन जाएगा। तो इधर भी बयालीस का बीस से गुणा कर दो, तो बयालीस का बीस से गुणा करें तो ये बन गया एट फोर जीरो, आठ सौ चालीस रुपए, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। ठीक है, यही पूछा था आपको, तो फाइनली आंसर आ गया इसका आठ सौ चालीस रुपए, उसका क्या होगा, प्रिंसिपल होगा, जो ये क्वेश्चन कह रहा है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन अठारह के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एटीन अठारह, अठारह नंबर आपको कह रहा है एक्स और वाई को बराबर राशियां सेवन पॉइंट फाइव परसेंट प्रति वर्ष की दर से क्रमशः चार वर्ष और पांच वर्ष के लिए उधार दे दी गई। ठीक है, यदि उनके द्वारा दिए गए ब्याज में एक सौ पचास रुपए का अंतर था तो प्रत्येक को कितनी राशि दी गई। जबकि ये बोल चुका है कि यदि उनको, ये बोल रहा है बराबर राशियां, चलिए तो आप x के लिए निकालिए या y के लिए निकालिए, दोनों का मान बराबर ही है, क्योंकि क्वेश्चन ने कह दिया है कि दोनों को बराबर राशियां दी जाती है, तो किसी भी एक का मान निकाल लेंगे। तो आपको ये कह रहा है कि ब्याज की दर दोनों के लिए साढ़े सात प्रतिशत है, एक को दिया चार वर्ष के लिए और एक को दिया पांच वर्ष के लिए, तो जो वापस वहां से ब्याज आया उसका अंतर डेढ़ सौ रुपए का था। कर लेते हैं इसको, आसान है, पिछले वाले की तरह ही है, बस लैंग्वेज अलग है। ब्याज की दर है साढ़े सात प्रतिशत, ठीक है। एक्स की बात करूं तो किस हिसाब से दिया, चार वर्ष के लिए दिया, तो ये इंटू फोर करोगे आप तो कितना हो जाएगा, सात का चार से अट्ठाईस और पॉइंट फाइव का फोर से करोगे तो कितना हो जाएगा टू, तो ये हो गया तीस। फिर वाई के लिए अगर बात करें तो ब्याज की दर यही साढ़े सात प्रतिशत है, लेकिन समय कितना बोल रहा है आपको, पांच वर्ष के लिए। तो पांच वर्ष के लिए अगर समय बोल रहा है तो चार वर्ष के लिए तीस आया, तो पांच वर्ष के लिए साढ़े सात और जोड़कर लिख लीजिए thirty seven point five percent. तो आप देख सकते हैं यहां पर इन दोनों के लिए जो रेट ऑफ Interest मतलब जो ब्याज की दर है उसमें अंतर कितना है, जितना समय कह रहा है उसके लिए वो ब्याज की दर में अगर मैं प्रतिशत में देखूं, ब्याज में अंतर, Interest में अगर डिफरेंस देखूं परसेंटेज में, तो वो कितना है, वो है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। और क्वेश्चन में रुपए में वो अंतर कितना है, एक सौ पचास रुपए। तो सीधी सी बात है, मैं कह सकता हूं कि सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो है वो रुपए में किसके बराबर है, वन फिफ्टी के इक्वल है। तो क्या मुझे सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की वैल्यू निकालनी है? नहीं, आपको तो वो राशि निकालनी है जो एक्स या वाई के पास है, मतलब जो उन्होंने उधार दिए, दोनों ने बराबर दिए, किसी भी एक के लिए निकाल लीजिए। तो इसका मतलब प्रिंसिपल मूलधन का मान निकालना है। तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट अगर वन फिफ्टी है तो मूलधन जैसा कि आपको पता है हंड्रेड परसेंट होता है, तो seven point five percent is equals to one fifty. तो वन परसेंट की वैल्यू अगर मैं देखूं तो वन फिफ्टी अपॉन कितना हो गया, सेवन पॉइंट फाइव। लेकिन सेवन पॉइंट फाइव ये जो वैल्यू आई है आपके वन परसेंट की है, हमें एक प्रतिशत का मान नहीं चाहिए, हमें चाहिए मूलधन प्रिंसिपल जो कि सौ प्रतिशत होता है। तो एक का मान ये है तो सौ का मान क्या होगा, जो मान एक का है उसका सौ से हम गुणा करवा देते हैं, इसे हम कहते हैं यूनिटी मेथड। ठीक है, ये हटा तो यहाँ जीरो लग जाएगा। सेवेंटी फाइव से वन फिफ्टी मैं देख सकता हूं कितने टाइम्स जा रहा है, सीधा सीधा दो बार जा रहा है, दो का हजार से तो कितना आ गया दो हजार रुपए, जो कि हमारा ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर कौन सा, दूसरा ऑप्शन, ये ए बी ये सी डी, इसे ऐसे कर लीजिए। ऑप्शन हो गया आपका ये, ये हो गया ए बी, ये हो गया आपके सी ऑप्शन, और ये आपके ऑप्शन हो गया डी। ठीक है, तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर आ गया सी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन उन्नीस के बारे में। क्या कह रहा है उन्नीस नंबर देखिएगा जरा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है आपको, एक राशि का साधारण ब्याज किसी दर पर दो वर्ष के लिए निवेश किया गया, यदि उसका निवेश तीन प्रतिशत अधिक दर पर किया गया होता तो 72 मतलब बहत्तर रुपए अधिक मिलते। तो आपको बताना है वह राशि क्या है, मतलब प्रिंसिपल क्या है, मतलब मूलधन क्या है। तो जरा देखिए क्वेश्चन को, आपको कह रहा है कितने टाइम के लिए इन्वेस्ट किया है, दो साल के लिए। अब आपको कह रहा है यदि उसका रेट ऑफ Interest जो है, ब्याज की दर जो है तीन प्रतिशत अधिक होती तो क्या होता, सेवेंटी टू रुपीज जो है उसको फाइनली क्या होते, ब्याज के ज्यादा मिलते। तो मैं देख सकता हूं दो वर्ष के लिए निवेश किया गया है और तीन प्रतिशत ब्याज की दर अगर बढ़ा दी जाती तो एक साल में तीन प्रतिशत ब्याज की दर बढ़ती, दो साल के लिए निवेश है तो टोटल जो Interest है, ब्याज की दर जो है वो कुल मिलाकर कितने प्रतिशत बढ़ जाती, छह प्रतिशत बढ़ जाती, क्योंकि हर साल तीन प्रतिशत बढ़ती, दो साल के लिए निवेश किया है तो पहले साल तीन प्रतिशत, दूसरे साल तीन प्रतिशत, तो कुल मिलाकर छह प्रतिशत ब्याज की दर बढ़ती। तो अगर मैं ब्याज की बात करूं तो परसेंटेज में कितना बढ़ता वो सिक्स परसेंट, और रुपए में कितना बढ़ा है प्रश्न के अनुसार सेवेंटी टू रुपीज। तो मैं कह सकता हूं छह प्रतिशत जो है बहत्तर रुपए के बराबर है। अब छह प्रतिशत का मान सेवेंटी टू रुपीज आया है, मुझे निकालनी है वह राशि, मतलब मूलधन, मतलब प्रिंसिपल, मतलब सौ प्रतिशत। तो छह प्रतिशत का मान सेवेंटी टू है तो वन परसेंट की वैल्यू क्या होगी, यूनिटी मेथड, एक एक नियम लगा लूं तो एक का मान निकालना है तो छह कहां चला गया, नीचे, ठीक है यहां तक। अब अगर मैं देखूं ये छह से काटूं तो छह से ये कट गया कितना, बारह बार, तो एक प्रतिशत का मान आ गया बारह रुपए। पर क्या मुझे एक प्रतिशत निकालना है? नहीं, आपको निकालना है वह राशि, मतलब क्या सौ प्रतिशत। तो एक का मान बारह है तो सौ प्रतिशत का मान कितना होगा, बारह सौ। तो बस प्रिंसिपल आ गया बारह सौ, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। ये था क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। बात करते हैं नेक्स्ट टू जीरो ट्वेंटी के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा। क्वेश्चन नंबर बीस आपको कह रहा है कि यदि बारह हजार रुपए की धनराशि को ऐसे दो भागों में बांटा जाए ताकि पहले भाग का तीन वर्ष का बारह प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज दूसरे भाग के साढ़े चार वर्ष का सोलह प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज के बराबर हो, तो बताइए बड़ा भाग क्या होगा। ठीक है, बड़ा भाग मतलब जो ये बारह हजार रुपए टोटल है इसके दो टुकड़े कर कर दो अलग-अलग टाइम के लिए और दो अलग-अलग रेट ऑफ Interest के लिए जमा कराए गए और उनका जो मिलने वाला simple interest है वो बराबर है प्रश्न के अनुसार। तो आपको यही पूछा जा रहा है, तो ये बता दीजिए कि उन दोनों में से ज्यादा प्रिंसिपल कौन सा है। चलिए देख लेते हैं। तो टोटल है आपके पास बारह हजार रुपए।
तो इसको दो भागों में बांटा जा रहा है, फर्स्ट P1 और सेकंड P2। ठीक है, चलिए तो पहले भाग को ये कह रहा है क्या, तीन वर्ष बारह प्रतिशत की दर से। तो मैं देख सकता हूं एक साल में अगर बारह प्रतिशत ब्याज है तो तीन साल में कितना होगा, तीन साल में होगा बारह इंटू तीन, तो वही हम लिख रहे हैं। तो प्रिंसिपल P1 बारह तीन प्रतिशत हटा तो कितना, सौ। ये आ गया फर्स्ट वाले प्रिंसिपल से Simple Interest. तो ये बराबर है किसके, जो सेकंड वाला प्रिंसिपल है उससे मिलने वाले Simple Interest के। तो उसके लिए टी और आर पता होना चाहिए, तो बिल्कुल हमें पता है। दर जो है वो कितना है, सोलह प्रतिशत लिख लिया। समय जो है वो कितना है, साढ़े चार वर्ष। दो का चार से गुणा आठ, आठ और एक कितना, नौ। तो ये हो गया नौ बटा दो। ठीक है, यहां तक। अब अब बस P1 और P2 के लिए हम रेशियो अनुपात निकाल लेंगे, फिर आपका आंसर आ जाएगा। तो हंड्रेड से ये हंड्रेड कैंसिल हो गया, और कैंसिल होने के लिए अगर मैं देखूं तो क्या जा रहा है यहाँ पर, दो से इसको कर दिया मैंने आठ बार, और क्या जा सकता है, चार से गया ये कितना दो, और चार से ये गया कितना तीन, और कुछ जाने के लिए तीन का तीन से गुणा नौ होता है, तो नौ से ये नौ कैंसिल हो गया। ठीक है, क्या बच रहा है यहाँ पर वो देख लेते हैं। P1 इसके साथ कुछ भी नहीं बचा, P2 के साथ है कितना टू पी टू। अब जैसा कि आप P1 और P2 मतलब पहले और दूसरे प्रिंसिपल अनु पहले और दूसरे मूलधन का अनुपात निकालेंगे, तो आप देख सकते हैं P1 अपॉन P2 अगर आप कर लें तो दो नीचे कुछ भी नहीं है तो कितना है बाय डिफॉल्ट, मतलब अपने आप क्या रहता है जब नीचे कोई भी नंबर नहीं होता है किसी संख्या के तो एक रहता है। तो P1 आ गया टू और P2 आ गया वन, ये आया है अनुपात दो प्रिंसिपलों का। टोटल प्रिंसिपल आपको पता है बारह हजार रुपए दे रखा है, तो ऊपर टोटल लिखा है तो नीचे अनुपातों का टोटल दो और एक का टोटल कितना तीन। क्या पूछा आपको, बड़ा वाला मतलब ज्यादा वाला प्रिंसिपल, ज्यादा वाला मूलधन, तो जिसका अनुपात ज्यादा है वो मान भी ज्यादा होगा, तो P1 का मान निकालना है तो मल्टीप्लीकेशन में कर दिया टू। ये कैसे किया, ये जो अनुपात का नियम होता है, जो दिया ऊपर उसका अनुपात नीचे और जो पूछा उसका अनुपात गुणा में। कैंसिल कर लेते हैं इसको, आंसर आ गया कितना एट थाउजेंड, आठ हजार, जो कि है ऑप्शन आपका कौन सा, ऑप्शन नंबर पहला। यही अगर आपको पूछता दूसरा वाला तो दूसरे वाले के लिए गुणा में एक कर देते तो आंसर आ जाता चार हजार। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी वन के बारे में।
क्या कह रहा है 21 देखिए, साधारण ब्याज की किसी दर से छह हजार रुपए चार वर्ष में सात हजार दो सौ रुपए हो जाते हैं। हो जाते हैं इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि वो आपको मिश्र धन कह रहा है और छह हजार रुपए आपको क्या कह रहा है, मूलधन। तो मैं देख सकता हूं छह हजार से सात हजार दो सौ रुपए हुए, इसका मतलब ब्याज कितना मिला, बारह सौ रुपए का। कितने टाइम में मिला, चार साल में। तो चार साल में साधारण ब्याज अगर बारह सौ रुपए का है तो हर साल कितना हुआ, तीन सौ रुपए का। चलिए आगे देखते हैं। यदि ब्याज की दर को स्वयं का डेढ़ गुना कर दिया जाए तो उसी मूलधन, मूलधन तो वही छह हजार है, उसी मूलधन का पांच वर्ष का मिश्र धन क्या होगा ये हमें बताना है। तो इसका मतलब सबसे पहले तो हमें रेट ऑफ Interest निकालनी है, फिर उसका हमें करना है डेढ़ गुना, फिर आपको अमाउंट लेकर आना है। कैसे होगा देख, तो आप देख सकते हैं छह हजार रुपए हमारे पास प्रिंसिपल है प्रश्न के अनुसार, तो प्रिंसिपल हो गया सिक्स थाउजेंड और चार वर्ष में बहत्तर सौ रुपए सात हजार दो सौ रुपए हो जाता है। इसका मतलब ये ए हो गया, ए फॉर अमाउंट मतलब मिश्रधन। तो छह हजार से बहत्तर सौ रुपए हुआ, इसका मतलब बारह सौ रुपए इसमें जुड़े हैं। तो ये जो बारह सौ रुपए जुड़े हैं, छह हजार में बारह सौ जुड़े तभी तो बहत्तर सौ हुआ। तो छह हजार तो मूलधन है, तो मूलधन में क्या जुड़ता है, ब्याज। और ब्याज कौन सा पढ़ रहे हैं हम, सरल ब्याज। तो ये है आपका एस आई simple interest. कितने साल में हुआ है ये, चार वर्ष। चार वर्ष का अगर बारह सौ रुपए Simple Interest है तो हर एक साल का कितना होगा पता है आपको, बारह सौ बटा चार। ऐसा क्यों? क्योंकि Simple Interest हर एक वर्ष क्या होता है, एक समान रहता है। तो बारह सौ बटा चार, इसका मतलब हर एक साल Simple Interest हो गया तीन सौ रुपए का। तो जब Simple Interest हर एक साल का आ चुका है, मूलधन हमें पता है, तो हम ब्याज की दर भी निकाल सकते हैं। तो ब्याज की दर क्या होगी, देखिए ब्याज कितना है तीन सौ का, किस पर है, मूलधन पर। कितना है मूलधन, छह हजार, प्रतिशत के लिए गुणा में क्या सौ, निकाल लेते हैं मान। तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल हो गए, इसको कैंसिल कर दिया दो, इसको कैंसिल कर दिया पांच, तो रेट ऑफ Interest आ गई आपकी फाइव परसेंट। अब आपको कह रहा है कि ये जो रेट ऑफ Interest ब्याज की दर आई है इसे डेढ़ गुना कर दीजिए। तो अगर पांच प्रतिशत का डेढ़ गुना कर दें तो इसका मतलब क्या हुआ, साढ़े सात परसेंट हो गया। तो आपको कह रहा है कि उसी मूलधन का पांच वर्ष का मिश्र धन क्या होगा, तो निकाल सकते हैं, देखिएगा। तो ब्याज की दर जो है वो हमारे पास आ गई है पांच प्रतिशत। अब उसका डेढ़ गुना करने को कह रहा है, तो फाइव परसेंट का अगर हम डेढ़ गुना कर दें तो वो बनता है कितना, साढ़े सात प्रतिशत। तो डेढ़ गुना करने पर नई ब्याज की दर हो गई सेवन पॉइंट फाइव परसेंट।
अब आपको कह रहा है कि प्रिंसिपल वही रखना है छह हजार ही, और आपको अमाउंट बताना है पांच साल का। तो जैसा कि आपको पता है अमाउंट के बारे में अगर बात करें, मिश्रधन के अगर बारे में बात करें तो मिश्रधन होता है मूलधन प्लस ब्याज। तो मूलधन क्या है, छह हजार है, ठीक है। तो मुझे अगर ब्याज देखना है तो या तो मैं ब्याज निकाल लूं साढ़े सात प्रतिशत की दर से पांच साल का, और जितना आए वो छह हजार में जोड़ दूं तो मेरा आंसर आ जाएगा। तो एक साल में अगर साढ़े सात प्रतिशत का कोई ब्याज दे रहा है तो पांच साल में कितना ब्याज देगा, तो पांच साल में कितना ब्याज देगा इसका गुणा करके देख लेते हैं। तो साढ़े सात का पांच से गुणा करें तो कितना होगा, साढ़े सात का डबल होता है पंद्रह, पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस और अगर साढ़े सात वापस देखें तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट के according total interest in percentage. तो प्रतिशत में टोटल ब्याज हो गया हमारे पास कितना, साढ़े सैंतीस प्रतिशत। मुझे क्या पता है प्रिंसिपल जो कि कितना है छह हजार, जो कि होता कितना है प्रतिशत में सौ प्रतिशत। तो मैं कह सकता हूं सौ प्रतिशत का मान छह हजार रुपए के बराबर है, तो एक प्रतिशत का मान कितना होगा, तो एक प्रतिशत का मान होगा छह हजार बटा सौ। लेकिन मुझे एक प्रतिशत का मान नहीं निकालना है, मुझे तो पांच साल का ब्याज निकालना है इस दर से। तो इस दर से पांच साल का ब्याज हम निकाल सकते हैं। तो साढ़े सात प्रतिशत की दर से पांच साल में ब्याज मिलता है आपको कितना, साढ़े सैंतीस प्रतिशत। तो इसका मान निकालना है तो गुणा में कर दिया साढ़े सैंतीस, ये हटेगा पॉइंट तो नीचे जीरो लग जाएगा, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो गए, थ्री सेवेंटी फाइव का सिक्स से हम कर लेते हैं मल्टीप्लीकेशन, तो छह का पांच से तीस, फिर सात का छह से करें तो बयालीस, और फिर तीन कितना पैंतालीस, और ये चार छह का तीन से करें तो अट्ठारह, और अट्ठारह में चार और ऐड कर लें तो कितना हो गया बाईस। तो ये आया आपका पांच साल का इंटरेस्ट। मुझे अमाउंट पूछा है, मिश्रधन पूछा है, तो मिश्रधन तो होता है मूलधन प्लस ब्याज। तो मूलधन है आपका कितना छह हजार, ब्याज है कितना बाईस सौ पचास। तो फाइनली अगर देखें तो आंसर क्या हो गया मिश्रधन के लिए आठ हजार दो सौ पचास, क्योंकि मूलधन में ब्याज जोड़ दिया तो मिश्रधन बन गया, तो आठ हजार दो सौ पचास जो कि ऑप्शन है हमारा कौन सा सही, ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। इतना लिखने की जरूरत नहीं थी, ये काम वर्बली हो सकता था, देख हम सीधा क्वेश्चन में देखकर कर सकते हैं। ये रेट ऑफ इंटरेस्ट भी फाइव परसेंट सीधी निकाली जा सकती है और उसका डेढ़ गुना भी बिना लिखे हो सकता है। फिर ये है जो आपको करना है सर। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी टू के बारे में।
क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है देखिए जरा। क्वेश्चन नंबर 22 आपको कह रहा है कि 1500 रुपए की धनराशि का एक भाग साधारण ब्याज की 10% वार्षिक दर से तथा शेष भाग 7% वार्षिक दर से उधार दिया गया। ठीक है, तीन साल बाद में आपको जो टोटल ब्याज मिला वो मिला 396, ये भी ठीक है। तो आपको ये बताना है कि 10% की दर से दी गई धनराशि क्या थी। देखिएगा इस तरह के सवालों को करने के दो तरीके हैं। एक तो हम कर सकते हैं इसको x मानकर और एक हम कर सकते हैं इसको एलिगेशन मिश्रण विधि से। X मानकर कैसे करते हैं वो भी बता देता हूं, और एलिगेशन मेथड जो है मिश्रण विधि कैसे काम में लेते हैं उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो पहले आपको बता देता हूं x मानकर, तो मेथड फर्स्ट जो है उसको देख लेते हैं। करेंगे तो हम किससे एग्जाम में एलिगेशन वाले से, लेकिन ये मेथड भी है, इसको भी समझ लेते हैं। पंद्रह सौ रुपये आपको टोटल कह रहा है, ठीक है, उसमें से एक भाग साधारण ब्याज की 10% की दर से तथा शेष को 7% की दर से उधार दिया और तीन वर्ष बाद में टोटल आपको 396 का ब्याज मिला। तो सबसे पहली बात तो ये टोटल 396 का आपको ब्याज मिल रहा है, तो कुल मिलाकर हर साल ब्याज कितना मिल रहा है? हर साल आपको ब्याज मिल रहा है एक सौ बत्तीस रुपए का, क्योंकि ब्याज कौन सा, ये साधारण ब्याज है, तो साधारण ब्याज तो हर साल बराबर होता है। तो तीन साल में 396 है तो हर साल हो गया एक सौ बत्तीस रुपए का ब्याज। चलिए बात करते हैं आगे। अब मैं देख सकता हूं पंद्रह सौ रुपए है टोटल। अब मैं अगर P1 P2 वाला हिसाब करूं यहां पर तो उससे आंसर नहीं आएगा, क्योंकि इक्वेशन तो बनेगी एक और वेरिएबल जो है चर जो है उसमें दो आ जाएंगे, कौन, P1 और P2। तो एक समीकरण से दो चर का मान कभी नहीं निकाला जा सकता। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, P1 P2 ना मानकर पहला वाला मान लिया मैंने क्या है x, दो भागों में पंद्रह सौ रुपए को तोड़ा है तो पहला उसका भाग हमने मान लिया क्या है x, जो कि जा रहा है दस प्रतिशत वार्षिक दर से, तो दस प्रतिशत वार्षिक दर से जा रहा है। अब आपने इसको एक साल में कन्वर्ट किया है तो x, फिर रेट ऑफ Interest कितनी हो गई टेन, टाइम हो गया कितना एक बटा सौ, इससे मिलने वाला आपका Interest. और दूसरा फिर क्या होगा, टोटल पंद्रह सौ है उसमें से x आपने इसको माना है तो पंद्रह सौ माइनस x, ये सेकंड वाला हो गया, ठीक है। टाइम इसके लिए कितना है, वही एक साल है, और ब्याज की दर कितनी है सात प्रतिशत, तो ये इससे मिलने वाला ब्याज हो गया। तो कुल मिलाकर दोनों से ब्याज कितना मिल रहा है, 396 मिल रहा था, लेकिन तीन साल में मिल रहा था, हमने एक साल में बदल दिया, इसलिए यहाँ पर एक एक लिया है, तो बराबर एक साल कितना एक सौ बत्तीस रुपये।
अब इसको आप कर सकते हैं आसानी से, जैसे कि आपको कह रहा है दस प्रतिशत की दर से दी गई धनराशि क्या होगी, तो दस प्रतिशत की दर से दी गई धनराशि को x माना है, तो इस समीकरण को सॉल्व करके x का मान निकालना है। एक तरीका तो होता है ये, लेकिन इस तरीके से मत कीजिएगा। एलिगेशन मेथड जो है उस वाले तरीके से मैं बता देता हूं सीधा सीधा हम कैसे कर सकते हैं, लेकिन ये वाला तरीका भी हम लगा सकते हैं। चलिए बात करते हैं मेथड नंबर सेकंड की। तो सेकंड नंबर मेथड क्या कह रहा है देखिएगा। तो मेथड सेकंड आपका एलिगेशन मेथड है, इसे नहीं करना है, मेथड सेकंड से आपको क्वेश्चन करना है। कैसे होगा देखिएगा। आपको कह रहा है पंद्रह सौ रुपए टोटल क्या है। अच्छा ये मेथड फर्स्ट हो चुका है तो आपने देख लिया, इसको रफ कर लेते हैं। मेथड सेकंड देख लेते हैं इसी पर। चलिए मेथड सेकंड की बात करते हैं। मेथड सेकंड क्या कहता है देखिए, एलिगेशन मेथड लगाएंगे तो फर्स्ट वाले पार्ट के लिए अगर मैं रेट ऑफ Interest देखूं तो कितनी है वो टेन परसेंट। सेकंड वाले पार्ट के लिए अगर मैं रेट ऑफ Interest देखूं तो वो कितनी है सेवन परसेंट। तो पहले वाले भाग के लिए दस प्रतिशत है, दूसरे वाले भाग के लिए सात प्रतिशत है। तो कुल मिलाकर टोटल पंद्रह सौ रुपए पर ब्याज की दर कितनी है वो अगर देखें तो तीन साल का ब्याज है थ्री नाइन्टी सिक्स, तो हर साल कितना होगा एक सौ बत्तीस रुपए का ब्याज होगा। तो ये तो रुपए में ब्याज हुआ है, मुझे तो किस में देखना है प्रतिशत में। तो मैं देख पा रहा हूं कि एक सौ बत्तीस रुपए का ब्याज किस पर है, पंद्रह सौ रुपए पर। प्रतिशत के लिए गुणा में कितना सौ, कैंसिल कर दिया डबल जीरो से डबल जीरो, पंद्रह से इसको कैंसिल कर लेते हैं। तो पंद्रह से अगर मैं देखूं एक सौ बत्तीस तो ये जा रहा है पहले तो कितनी बार, आठ बार, एट टाइम्स जाएगा, क्योंकि एट टाइम्स में कितना हो जाएगा वन थर्टी। ठीक है, फिर बात करें एट टाइम्स एक सेकेंड, नब्बे, एक सौ पांच, एक सौ तीस, चलिए एक सौ बीस, चलिए वन ट्वेंटी। ठीक है, एक टाइम में ये आएगा कितना वन ट्वेंटी, कितना रह जाएगा उसके पास बारह, फिर पॉइंट लगेगा, फिर जीरो लगेगा, फिर वापस कितनी बार जाएगा आठ बार, तो eight point eight percent rate of interest आई है। तो कुल मिलाकर एट पॉइंट एट परसेंट आई है। तो एलिगेशन मेथड में हम इसी तरह से करते हैं, फर्स्ट वाले के लिए, सेकंड वाले के लिए, और कुल मिलाकर जो होता है वो बीच में लिख लेते हैं। ये डायग्राम बन गया एलिगेशन मेथड का, मिश्रण विधि का। यहाँ आएगा इन दोनों का अंतर, अंतर का मतलब बड़े में से छोटे को माइनस करना है, तो आठ पॉइंट आठ में से सात कम कर लूं तो कितना हो गया वन पॉइंट एट।
यहां आएगा इन दोनों का अंतर, अंतर मतलब डिफरेंस, तो 10 में से 8.8 लेस करना है तो 0.2 हो गया, तो ये 9 और ये 10 है तो 1.2। अब आप रेशियो निकाल लीजिए, तो रेशियो निकालेंगे तो पॉइंट से तो पॉइंट गया, 6 से गया, 6 से गया, तीन अनुपात दो मेरे पास आया इनका अनुपात। ये अनुपात किस चीज का है, जिस पर ये ब्याज मिल रहा है, और ब्याज ये कौन सा है, सरल ब्याज, और सरल ब्याज किस पर मिलता है, मूलधन पर। तो जो 1500 रुपए के दो टुकड़े किए गए, पहला और दूसरा, उसके लिए मूलधन जो है वो तीन अनुपात दो के अनुपात में है। तो टोटल आप देख सकते हो मूलधन कितना है, 1500 रुपए, तो नीचे अनुपातों का टोटल कितना, 3 और 2 5। किसके लिए पूछ रहा आपको, 10% के लिए। तो 10% के लिए अगर मैं देखूं तो 10% के लिए क्या आ रहा है, 3, तो इसका मतलब गुणा में कितना, 3। कैंसिल कर दिया इसको कितनी बार, आंसर आ गया 3 का 3 से गुणा कर लेते हैं, कितना हो गया, 3 का 3 से गुणा 9, इसका मतलब आंसर हो गया 900 रुपए, जो कि ऑप्शन है आपका कौन सा, ऑप्शन नंबर पहला। तो ये क्वेश्चन था आपका 22। बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन 23 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 23, देखिएगा। 23 आपको कह रहा है कि एक व्यक्ति तीन भिन्न योजनाओं में 10%, 12% और 15% के साधारण ब्याज की दर से क्रमशः 6 वर्ष, 10 वर्ष और 12 वर्ष के लिए धन निवेश करता है। ठीक है, तो तीन स्कीम है, उन तीनों के लिए रेट ऑफ Interest आपको गिवन है और साथ ही साथ टाइम पीरियड भी आपको दे रखा है। अब आपको कह रहा है कि प्रत्येक योजना की समाप्ति पर उसने समान ब्याज प्राप्त किया, तीनों से मिलने वाला जो Interest है, simple interest, वो इक्वल है। तो बताइए उसके धन निवेशों का अनुपात क्या है, मतलब जो तीनों प्रिंसिपल है उनका आपको रेशियो बताना है। तो पहला प्रिंसिपल मान लिया ए, दूसरा प्रिंसिपल मान लिया बी और तीसरा प्रिंसिपल मान लिया हमने सी। ठीक है, चलिए, तो पहला प्रिंसिपल ए है, रेट ऑफ Interest कितनी है 10% और टाइम कितना है 6 वर्ष, तो मिलने वाला ब्याज कितना होगा, प्रिंसिपल ए है 10% हर वर्ष मिल रहा है, 6 वर्ष तक मिल रहा है, तो टोटल ब्याज कितना मिल रहा है 60%, ए का 60%। सेकेंड वाला प्रिंसिपल क्या है, बी है, कितना टाइम है 10 वर्ष का, कितना ब्याज है 12%, तो हर साल 12% 10 साल तक ब्याज मिलेगा तो 120% हुआ, तो प्रिंसिपल है बी, इसका 120% मेरा simple interest होगा। फिर प्रिंसिपल हमने सी माना है, मूलधन सी माना है, तो उसके लिए अगर मैं देखूं तो उसके लिए मैं ब्याज की दर देख सकता हूं 15% है और समय मैं देख सकता हूं कितना है 12 वर्ष है, तो इसका मतलब हर साल 15% ब्याज देगा, 12 साल तक वो ब्याज देगा, तो टोटल ब्याज प्रतिशत में कितना देगा, तो टोटल ब्याज ये प्रतिशत में दे देगा आपके कितना।
ये हो जाएगा आपके 180। तो सी प्रिंसिपल है, इसका कितना 180% हमारा क्या हो जाएगा, Simple Interest हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि 15 का 10 से करें तो 150 और 15 का 2 से कर लें तो कितना होता है 30, तो 180 आ गया। अब प्रश्न के अनुसार ये जो तीनों ही ब्याज है वो आपस में क्या है, बराबर है। तो आपको क्या पूछ रहा है, जो मूलधन है उनका अनुपात पूछ रहा है, तो निकाल लेते हैं मूलधनों का अनुपात। जो कटने वाला उसको काट लेते हैं। Percentage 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 60 से 122 टाइम्स और 60 से 180 अगर मैं देखूं तो कितनी बार गया, 3 टाइम्स। तो कुल मिलाकर अब आंसर आ रहा है हमारा जो कि क्या है, देखिएगा, ए बराबर टू बी बराबर थ्री सी। ए बी और सी ये हमारे प्रिंसिपल थे, इनका अनुपात निकालना है जो कि निकल चुका है। तो ए बी और सी का अनुपात निकालना है, तो पहले तो ए के साथ कितना है, एक है, बी के साथ कितना है, दो है, और सी के साथ कितना है, तीन है। तो एक दो और तीन का अगर मैं एलसीएम देखूं तो वो एलसीएम होता है कितना, सिक्स। किसका, एक दो और तीन का। तो बस एक दो और तीन का एलसीएम आया सिक्स, तो इसके साथ एक है, एक का छह में भाग दूं तो एक बार जाएगा, बी के साथ दो है, दो का छह में भाग दूं तो तीन बार जाएगा, और सी के साथ में तीन, तीन है, तीन का छह में भाग दूं तो दो बार जाएगा। तो एक अनुपात तीन अनुपात दो हमारा आंसर आ गया, जो कि ऑप्शन अगर देखें एक तीन और दो की बात करें ऑप्शन, चलिए देखते हैं कहीं कुछ हुआ है तो <clears throat> दस का छह से कितना साठ हुआ, बारह का दस से कितना हुआ एक सौ बीस हुआ, पंद्रह का बारह से करना है तो ये पंद्रह का दो से तीस और पंद्रह का दस से एक सौ पचास एक सौ अस्सी, ठीक है। यहाँ Percentage कैंसिल, सिक्सटी से ये गया कितना वन टू और ये हुआ थ्री, ये भी ठीक है। एक दो और तीन का अगर एलसीएम देखें तो तीन और दो हो गया आपके एलसीएम के तौर पर, अगर छः हो रहा है ठीक है, एक से अच्छा ये छः आएगा यहाँ पे, चलिए ये आएगा कितना सिक्स, क्योंकि ए के साथ एक है तो एक का छह में भाग देंगे तो छह बार जाएगा। चलिए दो का छह में भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, तीन बार, और तीन का छह में भाग देंगे तो दो बार जाएगा, और छह कहां से आया इनका एलसीएम, तो छह अनुपात तीन अनुपात दो, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। ये था क्वेश्चन नंबर तेईस। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर चौबीस, देखिए जरा, ये इंस्टॉलमेंट का क्वेश्चन है, किस्त का सवाल है।
कोई ऋण जो साधारण ब्याज की चार प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्ष के पश्चात आठ सौ अड़तालीस रुपए देय है, मतलब पे करना इतना आठ सौ अड़तालीस रुपए का टोटल आपको, तो बताइए समान वार्षिक किस्तों द्वारा भुगतान के लिए कितनी धनराशि की किस्त जो है वो निर्धारित होगी। मतलब आपको हर एक ईच एंड एवरी इंस्टॉलमेंट बतानी है, ठीक है। टोटल आपको पेमेंट करना है कितना, आठ सौ अड़तालीस चार वर्ष के बाद में चार प्रतिशत की दर से। तो चार प्रतिशत की दर है, तो चार प्रतिशत का मतलब क्या होता है आपको पता है, एक बटा अगर हम देखें पच्चीस, क्योंकि चार का प्रतिशत हटेगा, नीचे सौ लगेगा, चार से सौ कटेगा, एक बटा पच्चीस आएगा, तो वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव आया है। अब जैसा कि आपको पता है जब फ्रैक्शन की बात करते हैं तो ये हमारी होती है क्या, मूल मान, मतलब जो बेस वैल्यू होती है वो, और ये जो भी आपको क्वेश्चन बोलता है उसके अकॉर्डिंग। तो चार प्रतिशत का आपको हर साल ब्याज देना है, ठीक है। तो ये 25 जो है, ये 25 हो गई हमारे लिए एक तरह से देखें हम हर एक इंस्टॉलमेंट, और उस पर मिलने वाला जो ब्याज अगर मैं देखूं तो हर साल कितना ब्याज मिल रहा है इस पर, इस पर ब्याज मिल रहा है आपको एक का। तो इसका मतलब फर्स्ट इंस्टॉलमेंट अगर देखें तो वो कितनी हो गई 25, सेकंड कितनी होगी, इस पर Interest ले लीजिए कितना, एक परसेंट का, क्योंकि 25 का वन परसेंट ही तो फोर है, ठीक है, सॉरी 25 का वन जो है वही तो फोर परसेंट है, तो 25 पर एक का ब्याज ले लीजिए तो कितना हो गया ये 26। अब इसमें 25 तो है ही है, जो कि हर एक साल की क्या है, फिक्स हमारे इंस्टॉलमेंट है, किस्त है। तीसरे साल में क्या होगा, 26 पर और ब्याज लेना पड़ेगा कितना, एक का, तो कितना हो गया 27। चौथे साल में क्या होगा, 27 पर और ब्याज लेना पड़ेगा एक का, तो कितना हो गया 28। तो आप देख रहे हैं जितना है ब्याज वो हम लेते हुए चल रहे हैं। अब हम देखें तो टोटल अगर पे करना है तो टोटल पे प्रश्न के अनुसार कितना करना है, प्रश्न के अनुसार करना है आठ सौ अड़तालीस रुपए। और अगर इकाई के तौर पर देखें तो पहले साल के लिए जो इंस्टॉलमेंट है वो 25 इकाई है, फिर आगे ब्याज जुड़ता गया तो हर एक में हम देखें 25 तो आ ही रहा है इकाई के तौर पर, तो इसका मतलब जो हर एक आपको किस्त निर्धारित की गई है वो इकाई में कितनी है, 25 इकाई है। तो इसका मतलब एक एक ऐड हो रहा है, तो आप टोटल कर लीजिए इनका इकाई में कितना हो गया, ये इकाई में जितना होता है वो रुपए में 848 के बराबर है। ऐड कर लेते हैं इसको, तो आप देख सकते हैं 25 25 25 और ये 25 कितना हो गया 100, ऊपर कितना एक और ये दो और ये कितना है तीन, तो तीन दो पाँच और एक छः, तो ये 106 हम कह सकते हैं।
ठीक है, क्योंकि 25 चार बार है तो 100 तो हो ही चुका है वैसे भी। ऊपर इसमें एक है, इसमें दो है, तो दो और एक तीन, और ये तीन है तो कितना हो गया, तीन और तीन छः, तो 106 इकाई रुपए में किसके बराबर है, 848 के। तो एक इकाई किसके बराबर होगा, 848 बटा 106 के। क्या हमें एक इकाई का मान निकालना है? नहीं, आपको हर एक जो किस्त निर्धारित हुई है उसका मान निकालना है, जो कि क्या है, 25। तो इसका मतलब ये मान एक इकाई का है, हमें मान निकालना है 25 इकाई का। तो अब आप देख सकते हैं आंसर आ गया आपका। कैंसिल कर लेते हैं इसको। अगर देखें तो 8 बार जाएगा, क्योंकि 8 का 6 से 48 और 100 का 8 से 800, तो 848 है ही है, तो कितनी बार गया, 8 बार। 25 का 8 से गुणा कर लें तो कितना हो गया, 200। तो रुपए हो गए आपके कितने, 200 रुपए आपको हर साल किस्त के तो देने ही है, और उसके ऊपर जो ब्याज है वो अलग से। तो कुल मिलाकर आंसर आ गया 200 रुपीज, जो कि है ऑप्शन नंबर सेकंड। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट 25 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 25, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 25 आपको कह रहा है कि एक निश्चित धनराशि पर एक समान साधारण ब्याज की दर से 12 वर्ष तथा 18 वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा, अनुपात के तौर पर पूछ रहा है। चलिए, निश्चित धनराशि मतलब प्रिंसिपल दोनों का सेम है, समान साधारण ब्याज की दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी सेम है, सिर्फ टाइम पीरियड अलग अलग है, 12 और 18 साल। और आपको पूछ रहा है इनके साधारण ब्याज का क्या अनुपात होगा। तो जब रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, simple interest आपका अनुपात रेशियो के तौर पर पूछ रहा है, तो आपको ब्याज की दर समान दे दी, मूलधन समान दे दिया, तो जो समय का अनुपात होगा वही क्या होगा, उनके ब्याज का अनुपात। क्यों? क्योंकि ब्याज क्या होगा, principal into time into rate of interest upon 100। अनुपात करोगे किससे, सेकंड वाले केस से, उसमें प्रिंसिपल सेम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, टाइम 18 वर्ष है, तो ये आ गया इसके लिए भी, बस आ गया आपका आंसर। ये कैंसिल, ये कैंसिल, आर से आर कैंसिल, तो इसका मतलब 12 अनुपात 18 वही समय का अनुपात ही हुआ। 6 से गया, 6 से गया, 2 अनुपात 3, तो ऑप्शन हो गया 2 अनुपात 3, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा आपका, तीसरा। चलिए बात करते हैं 26 के बारे में।
26 की बात करें तो क्या कह रहा है 26 नंबर आपको देखिए जरा, 1550 रुपए की धनराशि को दो भागों में 5% तथा 8% साधारण ब्याज की दर से उधार दिया गया। ठीक है, तो इसका मतलब 1550 रुपए के दो टुकड़े किए गए, उसमें से एक गया है 5% पर और एक गया 8%। यदि 4 वर्ष पश्चात कुल ब्याज जो है 400 रुपए हो तो आपको कह रहा है कि 5% की दर से दी गई धनराशि का 8% की दर से दी गई धनराशि से क्या अनुपात होगा। तो आसान है क्वेश्चन, आप चाहें तो इसको x मानकर कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे एलिगेशन मिश्रण विधि से कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं 1550 रुपए को दो भागों में बांटा गया। पहले भाग के लिए ब्याज की दर कितनी है 5% और दूसरे भाग के लिए ब्याज की दर कितनी है 8%। कोई दिक्कत नहीं है। बीच में हम क्या लिखते हैं, बीच में हम लिखते हैं यहां पर जो टोटल प्रिंसिपल पर टोटल रेट ऑफ Interest होता है उसे। तो ब्याज कितना है, 4 वर्ष पश्चात कुल ब्याज मिला 400 रुपए का, तो टोटल आपका रेट ऑफ Interest क्या होगा, ब्याज कितना है 400 रुपए का, कितने साल बाद में मिला है 4 साल बाद में। कौन सा ब्याज है, सरल ब्याज है, तो हमें पता है हर साल बराबर होगा, तो हर साल बराबर होगा तो 400 रुपए 4 साल में मिल रहा है, तो हर साल कितने का मिलेगा 100 रुपए का। तो क्या बीच में 100 रुपए लिख दें, 1550 रुपए पर 100 रुपए का ब्याज मिल रहा है? नहीं, क्यों? क्योंकि 100 रुपए का ब्याज आपको मिल जरूर रहा है 1550 रुपए पर, लेकिन हम यहाँ पर ब्याज की दरें लिख रहे हैं तो बीच में भी ब्याज की दर आएगी। तो रेट ऑफ Interest कितना हुआ वो भी देख लेते हैं। ब्याज कितना है 100 रुपए का है, किस पर है 1550 रुपए पर है, तो ब्याज की दर कितनी हुई, 100 का ब्याज आप ले रहे हो 1550 पर, ठीक है, कुल मिलाकर 100 का ब्याज ही ले रहे हैं हम हर साल, टोटल 1550 पर ही ले रहे हैं, तो कुल मिलाकर ब्याज की दर कितनी है तो 100 से गुणा कर देंगे, पता चल जाएगा। कैंसिल होने वाली टर्म ये गई, और क्या कैंसिल हो रहा है, 5 से इसको कर दिया मैंने, ये गया 5 से 3 बार और ये 5 से गया कितना 1 बार, और 5 से इसको भी कर दिया कितना हो गया 20, तो ये हो गया आपके 200 बटा कितना 31%। अब आगे कैसे होगा, 200 अपॉन 31 है, पॉइंट में वैल्यू निकाल लेंगे, यहाँ रखेंगे, फिर वही एलिगेशन मेथड लगा लेंगे और जो रेशियो आएगा वो हमारा फाइनली आंसर हो जाएगा। इस तरीके से भी कर सकते हैं, और नहीं तो हम तरीका दूसरा लगा सकते हैं, कौन सा, एक्स वाला, जो कि मैंने ये पहले भी सवाल आया था इस तरह का, तब मेथड फर्स्ट करके मैंने समझाया था। और नहीं तो दूसरा तरीका ये रहा आपके सामने जो कि लिखा गया है, तो इस तरीके से भी आंसर आ सकता है। चलिए बात करते हैं, ये निकाल लेंगे आप आगे, कोई बड़ी बात नहीं है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 27 के बारे में।
क्वेश्चन नंबर 27 क्या कह रहा है देखिएगा। 27 नंबर आपको कह रहा है नीतू ने कुछ धनराशि 6% ब्याज की दर से पहले 3 वर्ष के लिए तथा 9% ब्याज की दर से अगले 5 वर्ष के लिए तथा 8% 8 वर्ष पश्चात, 8 साल पूरे हो चुके, इसके पश्चात 13% ब्याज की दर से उधार लिया। ठीक है, यदि टोटल 11 वर्ष है आपके पास, 11 वर्ष पश्चात उसने कुल 8,160 रुपए ब्याज दिया हो तो उसने कितनी धनराशि उधार ली थी। देख सकते हैं अभी ब्याज की दर कितनी है, 6%, कितने टाइम के लिए, 3 साल के लिए, तो ब्याज कितना हुआ 18%। चलिए ठीक है, फिर कह रहा है 9% ब्याज की दर है अगले 5 वर्ष, तो 9% है ब्याज की दर अगले 5 वर्ष, तो ये हो गया 45% कुल ब्याज अगले 5 साल का। फिर कह रहा है 8 साल बाद, तो आप देख सकते हैं 3 और 5 8 साल पूरे हो गए, 8 साल बाद में 13% ब्याज की दर लगाई गई, तो 8 साल तो पूरे हो गए, अब ब्याज की दर है 13%। कितने साल तक है वो देखते हैं हम। 11 वर्ष पश्चात कुल ब्याज मिला है उसे 8,160 रुपए का। इसका मतलब टोटल समय है 11 वर्ष का, तो 8 साल तो निकल चुके हैं, 3 और 5 8 तो निकल गए, टोटल है 11 साल, तो 8 साल निकल चुके हैं, तो कितने साल और रह गए, 3 साल। तो इसका मतलब 3 से गुणा कर लेते हैं, तो ये ब्याज हो गया 39%। तो मैं देख सकता हूं यहां पर कि कुल मिलाकर जो ब्याज है वो प्रतिशत में कितना है और कुल मिलाकर जो ब्याज है वो रुपए में कितना है, 8,160 है। तो इसका मतलब जितना प्रतिशत ये होगा वो 8,160 रुपए के बराबर होगा। फिर 1% की वैल्यू निकाल लेंगे और आपको पूछा है धनराशि मतलब मूलधन मतलब प्रिंसिपल, तो 100% का मान निकाल लेंगे। ऐड कर लेते हैं इन्हें, तो ये कितना हो गया आप देख सकते हैं, 9 और 8 ये 17 और ये 5 कितना हो गया आपके पास 22। फिर 2 देंगे तो 4 3 2 5 और 4 9 और 1 ये कितना हो गया 10। 102% हमारा कुल मिलाकर ब्याज हुआ है परसेंटेज में। रुपए में देखें तो ये ब्याज कितना आ रखा है 8,160 रुपए। तो मैं कह सकता हूं कि 102% जो ये आया है रुपए में बराबर है 8,160 रुपए के। तो 1% का मान कितना होगा, 8,160 बटा 102। पर क्या हमें 1% का मान निकालना है? नहीं, आपको मान किसका निकालना है, धनराशि का। और धनराशि अगर हम देखें तो धनराशि कितनी होती है, मतलब प्रिंसिपल मूलधन कितना होता है, 100% होता है। तो ये मान है 1 का, मुझे मान चाहिए 100 का, तो 100 से गुणा कर लेते हैं, कैंसिल होने वाली ये जीरो छोड़ दीजिए। 816 अगर मैं देखूं तो 8 बार चला जाएगा, क्योंकि 2 का 8 से गुणा 16 और 100 का 8 से गुणा 800, तो 816 बन रहा है, तो ये 8 बार गया।
और ये जीरो आया तो अस्सी बार कट गया, फाइनली आंसर आ गया आठ हजार रुपये, जो कि ऑप्शन मैच कर रहा आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, सी ऑप्शन। ठीक है, आसान था। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 के बारे में। 28 नंबर क्या कह रहा है देखिए, धनराशि पांच सौ रुपए तीन वर्ष पश्चात साधारण ब्याज की दर से छह सौ पचास रुपए हो जाती है। हो जाती है मतलब क्या हो गया, मिश्र धन। यदि ब्याज की दर तीन प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो कितनी धनराशि प्राप्त होगी? इसका मतलब आपको मिश्र धन ही निकालना है। कितने टाइम के लिए, वही सेम टाइम तीन साल के लिए। लेकिन करना यह है कि पहले वाली जो कंडीशन है उससे ब्याज की दर निकालनी है और उसमें तीन प्रतिशत और जोड़नी है, फिर आपको मिश्र धन निकालना। तो पहले तो ब्याज की दर निकालें। मूलधन कितना है, पाँच सौ रुपये। तीन साल बाद में कितना हुआ साधारण ब्याज की दर से मिश्र धन, छह सौ पचास रुपये। तो आप सिंपल सा समझ सकते हैं, छह सौ पाँच सौ रुपये है प्रिंसिपल। ये लिखने की चीज़ें नहीं है, ये बिना लिखे वर्बली हम कर सकते हैं, लेकिन लिखकर समझा रहा हूँ ताकि समझ में अच्छे से आ जाए। अब जैसे ये लिखने की जरूरत थोड़ी है, पाँच सौ रुपये मूलधन है, छह सौ पचास रुपये मिश्र धन है, तो एक सौ पचास रुपये का ब्याज हुआ, तीन साल में हुआ, हर साल पचास रुपये का ब्याज हुआ, तो ब्याज की दर कितनी हुई, पचास रुपये का ब्याज आप पाँच सौ पर ले रहे हो, तो ब्याज की दर प्रतिशत में कितनी, पचास बटा पाँच सौ गुणा सौ, तो ये आ गया कितना, दस प्रतिशत। फिर आप तीन परसेंट ब्याज बढ़ा दोगे तो तेरह प्रतिशत हो जाएगा। फिर तेरह प्रतिशत की बात करूं, एक साल में तेरह प्रतिशत, तो तीन साल में उनचालीस प्रतिशत हो गया ब्याज। अब आपको मिश्रधन पूछा है तो सौ प्रतिशत हमारा मूलधन होता है, उनचालीस प्रतिशत हमारा ब्याज हो गया, तो एक सौ उनचालीस प्रतिशत का मान हमें निकालना है। हमें पता है क्या मूलधन जो कि कितना है पाँच सौ रुपये, जो कि सौ प्रतिशत होता है, तो सौ प्रतिशत का मान पाँच सौ, तो एक का मान पाँच सौ बटा सौ और एक सौ उनचालीस का मान निकालना तो मल्टीप्लीकेशन में वन थर्टी नाइन। ये देखिए क्वेश्चन वर्बली भी हो गया हमारा, सीधा सीधा बस एक सौ उनचालीस का पाँच से गुणा कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, लेकिन बोलने से समझ नहीं आता, लिखने से पता चलता है क्या कहना चाह रहा हूँ, तो इसीलिए लिखकर हम देख लेते हैं। तो प्रिंसिपल हो गया पाँच सौ, लेकिन एग्जाम में आपको ऐसे लिखना नहीं है, जो काम वर्बली हो सकता है उसे वर्बली कीजिए और जहां आपको लिखने की जरूरत पड़े कैलकुलेशन में वहां लिखिए। प्रिंसिपल है पाँच सौ, हुआ कितना ये छह सौ पचास रुपये हुआ, मतलब अमाउंट हो गया, ये मिश्रधन हो गया। तो पाँच सौ में कितना जुड़ा एक सौ पचास, जो कि क्या है मेरा ब्याज है। कितने समय का ब्याज है, कितने समय में हुआ है ये, तीन वर्ष में, तो तीन समय का ब्याज मतलब तीन वर्ष का ब्याज है। ब्याज कौन सा है, Simple interest है, तो हर साल बराबर होगा। तो डेढ़ सौ रुपये तीन साल का ब्याज है, तो हर साल का ब्याज अगर मैं देखूं तो पचास रुपये हो गया। अब पचास रुपये का ब्याज, मूलधन पाँच सौ रुपये है, तो ब्याज की दर कितनी हो गई, तो ब्याज की दर हो गई आपकी कितनी, दस प्रतिशत।
ये तो पहली वाली कंडीशन से ब्याज की दर आई है, लेकिन आपको कह रहा है कि ब्याज की दर तीन प्रतिशत बढ़ा दी, इसका मतलब दस में तीन और बढ़ा दिया, तो टोटल ब्याज की दर हर वर्ष के लिए कितनी हो गई, तेरह प्रतिशत हो गई। तो तीन वर्ष के लिए आपको मिश्रधन निकालना है। तो जैसा कि आपको पता है मिश्रधन मतलब अमाउंट, तो अमाउंट परसेंटेज में कितना होता है, मूलधन मतलब सौ प्रतिशत प्लस ब्याज हर साल तेरह प्रतिशत है, तीन साल का उनचालीस प्रतिशत हुआ, तो कुल मिलाकर अमाउंट जो है परसेंटेज में हो गया वन थर्टी नाइन परसेंट। वो हमें निकालना है। हमें पता है प्रिंसिपल मूलधन पाँच सौ रुपये जो कि सौ प्रतिशत होता है, तो सौ प्रतिशत का मान पाँच सौ के बराबर, तो एक प्रतिशत का मान पाँच सौ बटा सौ, मुझे निकालना एक सौ उनचालीस, तो गुणा में कर दिया वन थर्टी नाइन। सॉल्व कर लेते हैं इसे। नौ का पाँच से कितना पैंतालीस, फिर पाँच का तीन से पंद्रह, और चार अगर हम देखें तो ये नाइन, पाँच और एक वो कितना छः, सिक्स नाइन्टी फाइव। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, तीसरा। तो आंसर आ गया इस क्वेश्चन का छह सौ पंचानवे रुपए। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, देखिए दो बटा तीन भाग को तो दिया तीन प्रतिशत पर, एक बटा छह भाग को दिया छह प्रतिशत पर, और शेष भाग को दिया बारह प्रतिशत की दर पर, तो वार्षिक आय, आय का मतलब उसका मिलने वाला ब्याज, जो इंटरेस्ट मिल रहा है वही तो उसकी इनकम है, तो वार्षिक आय है पच्चीस रुपए, तो वो राशि क्या होगी वो हमें बताना है। तो प्रिंसिपल कितना है पता नहीं है, तो प्रिंसिपल कितना है यूनिट के तौर पर मान लिया मैंने क्या है वन यूनिट है, और अगर आप पी मानोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो वन यूनिट का टू बाई थ्री जो है वो तो गया कितना तीन परसेंट पर। ठीक है, ये ब्याज हो गया आपका, परसेंटेज हटेगा तो नीचे वन हंड्रेड लगेगा, या फिर ऐसे लिख लेते हैं बाद में हटा लेना प्रतिशत, ये तीन प्रतिशत। तो टाइम कितना है, टाइम तो एक साल ही है, क्योंकि वार्षिक आय बोल रहा है तो सबके लिए समय एक वर्ष ही है। फिर एक बटा छह भाग को तो one by six, total one unit है ना प्रिंसिपल की, तो वन बाई सिक्स कितने पर दे रहा है, बारह प्रतिशत पर, तो ये दिया बारह प्रतिशत पर। ठीक है, फिर आपको क्या बोल रहा है, साधारण ब्याज की दर से उधार दिया, सॉरी वन बाई सिक्स दिया है छह प्रतिशत पर, बारह प्रतिशत पर तो बचा हुआ भाग दिया है। तो टोटल यूनिट है वन यूनिट, वन यूनिट में से टू बाई थ्री और वन बाई सिक्स तो जा चुकी है, तो टू बाई थ्री और वन बाई सिक्स जा चुकी है, तो गई कितनी देख लेते हैं। ये आया तीन से छह दो बार, दो का दो से चार, और ये एक, पांच बटा छह यूनिट दे चुका है, तो बचा कितना एक बटा छह यूनिट और रह गया, क्योंकि टोटल वन यूनिट है, वन में से फाइव बाई सिक्स लेस करूंगा तो कितना रह जाएगा, रह जाएगा वन बाई सिक्स।
तो बचा हुआ भाग हो गया एक बटा छह यूनिट, जो कि वो दे रहा है बारह प्रतिशत ब्याज की दर पर। कुल मिलाकर ब्याज कितना मिल रहा है उसे टोटल कर लिया, जो कि है पच्चीस रुपए का, क्योंकि आपको कह रहा है ना उसकी आय, आय मतलब उसने कमाया कितना, पच्चीस रुपए कमाया। तो अब बात करते हैं आपको वन यूनिट मतलब प्रिंसिपल की वैल्यू निकालनी है। तो जरा देखिएगा कैलकुलेशन कम के लिए, ये थ्री परसेंटेज है, परसेंटेज हटेगा नीचे वन हंड्रेड लगेगा, इसका भी परसेंटेज हटेगा नीचे वन हंड्रेड लगेगा, इसका भी परसेंटेज हटेगा नीचे वन हंड्रेड लगेगा। तो तीनों का एलसीएम वन हंड्रेड उधर चला जाएगा ट्वेंटी फाइव के पास, तो वो हो जाएगा पच्चीस सौ। ठीक है, तो तीन से ये तीन गया, छह से ये छह गया, छह से ये बारह गया दो बार, और ये प्रतिशत हटकर सौ लग चुका है और उधर वज्र गुणा हो चुका है। कितना हो गया ये दो और ये एक तीन और ये दो कितना पांच। तो पांच यूनिट की वैल्यू जो है वो आ रही है कितनी, पच्चीस सौ। मुझे तो प्रिंसिपल निकालना है जो कि वन यूनिट है, तो वन यूनिट की वैल्यू क्या होगी आप देख सकते हैं आसानी से, पांच सौ रुपए। तो प्रिंसिपल हो गया पांच सौ रुपए, जो कि ऑप्शन है मेरा ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। तो ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जिसका आंसर आ रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज। बात करते हैं हमारे Simple Interest के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी के बारे में। देखिएगा क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर तीसवा, जो कि हमारा अंतिम सवाल है Simple Interest का। पांच हजार पांच हजार आठ सौ रुपए के मूलधन पर साढ़े आठ प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष तीन महीने का आपको क्या पूछ रहा है, साधारण ब्याज पूछ रहा है। तो Simple Interest आपको पता है, एस आई निकालना है तो मूलधन जो कि है पांच हजार आठ सौ, मूलधन इंटू समय इंटू दर बटा सौ। ठीक है, समय तो है दो वर्ष तीन महीने, अभी देखते हैं उसको। दर है साढ़े आठ परसेंट, तो आप चाहें तो एट पॉइंट फाइव लिख लीजिए, या फिर आप चाहें तो इस तरीके से दो का आठ से गुणा सोलह और एक कितना सत्रह बटा दो भी लिख सकते हैं। ठीक है, लेकिन अब जो टाइम है वो आपको कह रहा है दो वर्ष तीन माह। तो जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में ही कहा था Simple Interest के, कि जब भी समय हम लेंगे तो समय हमेशा हम किस में लेंगे, वर्ष में लेंगे, क्योंकि जो हमारी दर होती है वो दर हमेशा एनुअली वार्षिक होती है Simple Interest के अंदर। तो ये दो वर्ष तो ठीक है, तीन महीने जो है इन तीन महीनों को साल में बदलना पड़ेगा, तो बदल लेते हैं। तो दो वर्ष ठीक है प्लस तीन महीने हैं, महीनों को साल में बदलना है तो बारह से भाग दे दीजिए, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं इस वजह से। तो तीन से बारह गया, ये एक बटा चार आया। तो ये क्या हो गया, ये हो गया दो सही एक बटा चार, क्योंकि two plus one by four है तो दो सही एक बटा चार हो गया। तो फाइनली ये क्या हो गया, चार का दो से आठ और एक कितना, नौ बटा चार वर्ष हो गया।
तो यहां लिख सकते हैं नाइन बाई क्या फोर। ये अब आपका आंसर निकल गया आसानी से। तो जो कैंसिल हो रहा है उनको कैंसिल कर लेते हैं। डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो गया, और कैंसिल होने के लिए क्या दिख रहा है आपको यहाँ पर, नहीं, तो चार का दो से कर लेते हैं कितना आठ, तो इसको किया हमने आठ, तो ये आ जाएगा कितना आठ से अगर इसको देखें आठ से तो ये जाएगा नहीं, तो ठीक है इसको फोर से करते हैं, फोर से कैंसिल कर लेते हैं इसको। फोर से अगर देखें तो फोर से भी नहीं, तो ये टू टाइम्स आया। फिर अगर इसकी बात करें ये गया साढ़े आठ प्रतिशत है, ठीक है, आठ का दो से सोलह और एक सत्रह बटा दो, और ये दो वर्ष तीन माह है तो एक बटा चार हुआ, चार का दो से आठ और एक ये नौ, नौ बटा चार। चलिए ठीक है, प्रिंसिपल आ गया, टाइम आ गया, रेट ऑफ Interest आ गया, चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो ये कैंसिल होगा, डबल जीरो से डबल जीरो, ये गया दो बार, अब इसको भी कर लेते हैं दो बार, तो ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपके <clears throat> दो से गया ये कितना दो, फिर ये कितना है एक होगा, तो ये ट्वेंटी नाइन। अब अगर इसको कैंसिल करें, कहीं गड़बड़ हुई है क्या देखते हैं, चलिए इसको कैंसिल करें तो ये फोर टू से कैंसिल हुआ, ठीक है। अब इसको टू से वापस इसको कैंसिल कर लेते हैं ट्वेंटी नाइन को, तो ये कितना हो जाएगा, ये अगर देखें तो ये हो जाएगा आपका चौदह का अट्ठाईस, साढ़े चौदह, फोर्टीन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब क्या रह गया, fourteen point five multiplication nine multiplication seventeen, इसका जब आप मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली one one zero nine point something आएगा, तो पॉइंट समथिंग आएगा, तो अप्रोक्सीमेट अगर वैल्यू ऑप्शन के हिसाब से देखें तो ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन सेकंड सही होगा, एक हजार एक सौ नौ रुपये, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी, जिसका आंसर आ रहा है आपके वन वन जीरो नाइन। अगर इसको देखें पैंतालीस तो पॉइंट पाँच करके कुछ ऐसा आएगा, तो उसको हम अप्रोक्सीमेट देखें तो वन वन जीरो नाइन ऑप्शन में दिख रहा है, तो वो हमने ले लिया, जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड बी। अब ये चैप्टर होता है आपका कंप्लीट। नेक्स्ट चैप्टर हम देखेंगे कंपाउंड Interest चक्रवृद्धि ब्याज। तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.